दोस्तों आपके किसी वीडियो को पब्लिक करने के बाद दो-तिन गंटे बाद अगर वो वीडियो रुक जाता है तो कैसे दुवारा से उस वीडियो को आप व्यूज ला सकते हो उस वीडियो को आगे बढ़ा सकते हो इस वीडियो में मैं आपको तीन ऐसा तरीका बताने वाल हैं तो आप उस वीडियो को कैसे आगे कर सकते हो इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ छलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं जहां पर में बात आते हैं कि आप वीडियो को पब्लिक इस टाइम करते हैं अब दोस्तों मैं आपको मुबाइल के स्क्रीम पे सारा कुछ डिटेल दिखाने जा रहा हूँ आप यहाँ पर स्क्रीम पर देख सकते हो दोस्तों आपको क्या करना है कि आपको अपने चैनल पर जाना है और चैनल पर जाने की बाद यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो रियल टाइम दोस्तों यहाँ पर जो रियल टाइम वीडियो दिखा रहे है यहाँ पर आपको इस तरह से क्लिक करके देख लेना है कि आपके वीडियो का इंप्रेशन जो है वो बिल्कुल रुक गया है इंप्रेशन नहीं बढ़ रहे है तो ऐसे में आपको क्या करना है अब दोस्तों यहाँ पर मैं अगर इस वीडियो को मेरा इंप्रेशन बिल्कुल रुक गया है अब इस वीडियो का इंप्रेशन जो है व आपको क्या करना है कि ऐसे ही related video आपको यूटूब में सर्च करना है। फिर वहां पर आपको देखना है कि कौन सा videoहे जो कि बहुत ऊपर आ रहा है और ज्याधा व्यूज मतलब ज्यादा विजतेगर और रहा है ऐसे एक video आपको सिलेक कर लेना है उस एक वीडियो से रिलेटेट आपको टाइटल रखना है या फिर उसके नीचे एक और वीडियो आपको देखना है उन दो वीडियो के टाइटल को मिक्स अप करके आपको अपने वीडियो का टाइटल बनाना है उसके बाद आपको देखना है कि इन उसके description में क्या लिखा हुआ है जो description है वो आपको सुधार लेना है आपका भी उस वीडियो में जिस तरीके का description लिखा हुआ है वैसा description same to same copy मत किजिएगा आपको क्या करना है कि आप भी 2-4 शब्द अपने से लगा के वैसा ही आप एक description बना लेजी अपने वीडियो में या फिर copy paste करने के बाद आप खुद से 2-4 शब्द ज्यादा लिख लीजिएगा उसके बाद आपको क्या करना है कि जो वीडियो का जो टेग है जो search में सबसे उपर आया है वीडियो उस वीडियो का टेग से compare कीजिए आपने कैसा टेग लगाया है और उस वीडियो में कैसा ए तो ऐसे में आपको उन टेग को आपको कॉपी कर लेना है जो की ज्यादा रेंक पर है आप रेंक भी चेक कर सकते हो अपने वीडियो का उस वीडियो का भी जो वीडियो आपने ओपिन किया हुआ है मतलब अगर आप क्यूबवर्डी को यूज करते हैं तो आप रेंक है रेंक में जो टेग उन सभी टेग को आपको कॉपी कर लेंगा अपने वीडियो में लगा लेना है और उसके बाद सारा कुछ edit करने के बाद आपको वीडियो दुबारा से पोस्ट कर देना है फिर देखना है आपका जो वीडियो है फिर 2-3 गंटे बात देखना आपका वीडियो रोकेट से भी ज्यादा तीज चलने लगेगा अब दोस्तों यहाँ पर आपको एक चीज और जा लेना है अगर आपकी वीडियो का जो CTR है जो CTR है वो अगर रुप जाते हैं मतलब CTR अगर आपके वीडियो का डाउन हो जाते हैं तो ऐसे में आप क्या कर सकते हो दोस्तों आपको एक ही चीज पर ध्यान देना है अपके वीडियो का थमनेल पर जहां दोस्तों अगर आपके क्लिक थ्रू रेट मतलब आपके वीडियो में काफी अच्छा इंप्रेशन तो जा रहा है लोगों के पास वीडियो पहुंच रहा है लेकिन देक नहीं रहे है तो ऐस अमें आपको क्या करना है जो क्लिक करने के लिए बना देना है थोड़ा क्लिक बैइच करना है उस थमनेल पर अगर आप एक नए creator है या फिर आपके जो चैनल है वो बिल्कुल डैड है आपके चैनल पर अच्छा व्यूज नहीं आ रहे हैं तो ऐसे में आप क्या कर सकते हो दोस्तों ऐसे में आपको यह करना है जो भी आप content क्येट करें वह ज्यादा तर आपके जो सर्च वीडियो में चैनल हो या फिर नया चैनल हो उस वीडियो में दुबारा से बूस्त वीलना स्टार्ट हो जाएंगे दुबारा से देखना वीडियो को डेखना स्टार्ट कर देंगे तो दोस्तों इस वीडियो में आपको यही इंफोर्मेशन देना चाहता था कि अगर आपका वीडियो प आपको बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक्यू